सीबीएसई के पाठ्यक्रम के अनुसार बारहवीं कक्षा के पाठ्यपुस्तक अंतरा से पाठ एक devsena ka geet पढ़ेंगे और इस कविता से संबंधित जो लेखक हैं जयशंकर प्रसाद जी, उनका जीवन परिचय हमने पिछले भाग में पढ़ लिया है। यहाँ हम कविता को अर्थ सहित समझने का प्रयास करेंगे। कविता का नाम है devsena ka geet और कविता को समझने से पहले कविता का विषय क्या है ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो कविता का विषय ये कहता है कि मालवा के राजा हैं बंधु वर्मा और उनकी बहन है देवसेना, और वीरगति को प्राप्त होने के कारण परिवार से साथ छूट जाता है देवसेना का, और भाई बंधु वर्मा जो कि देश के लिए समर्पित थे, उन्हीं के काम को आगे बढ़ाने का प्रण अब देवसेना ने ले लिया है। उन्होंने स्कंदगुप्त से अपने प्रणय निवेदन को सामने रखा था, लेकिन उसे ठुकरा देने की वजह से देवसेना आहत हुई हैं, यानी उन्हें दुख हुआ इस बात का, और उन्होंने ये व्रत धारण कर लिया कि जीवन में वो अपने देश भर, देश के लिए ही सब कुछ अब करेंगी और उसी को समर्पित हो जाएंगी। और इसी विषय को लेते हुए यह कविता लिखी गई है। और अंत में जब प्रणय निवेदन लेकर स्कंदगुप्त स्वयं देवसेना के सामने आते हैं तो वही दुख एक बार फिर उनके सामने आ जाता है कि एक वक्त था जब उनको देवसेना को स्कंदगुप्त की ज़रूरत थी, लेकिन उस वक्त उन्हें ठुकरा देने से और उनसे मिले धोखे की वजह से वो जिस तरीके से आहत हुई थी और उन्होंने किस तरीके से अपने जीवन भर की जो इच्छाएं उन्होंने पाल रखी थी वो उन्होंने त्याग कर देश को स्वयं को सब समर्पित कर दिया। अब इस वक्त पर जीवन के इस मोड़ पर आकर इन सब चीज़ों का क्या फ़ायदा। तो कविता का यही मुख्य विषय है और इसी को लेकर कवि ने कविता को पेश किया है और पढ़ते हैं और इसको समझने का प्रयास करते हैं। एक बात और, यहाँ पर एक पॉइंट और भी बहुत प्रमुख है। ये कविता है और इस, इस ये कविता छायावाद की कविता है और जो कवि हैं वो छायावादी कवि हैं जयशंकर प्रसाद जी। और छायावादी कविता की एक मुख्य विशेषता ये होती है कि आप कविता में जो लिखा हुआ देखेंगे वही अर्थ नहीं लिया जाता, इसमें छुपा एक अर्थ होता है उसको लिया जाता है। तो छायावादी कविता है और आप इसको अपने काव्य सौंदर्य में भी लिख सकते हैं, अच्छा प्रभाव डालता है। कविता है आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। छल छल थे संध्या के श्रमकण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई।
आह, जो कि विस्मयादिबोधक चिन्ह है, हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हम ये सब जानते हैं, हमने पढ़ा हुआ है। वेदना मिली विदाई, यहाँ पर देवसेना अपने दुख को बयां कर रही हैं, अपनी व्यथा को बता रही हैं, जो उन्हें पीड़ा जीवन भर मिली है, जिसकी उन्होंने आशा भी नहीं की थी, उसी के विषय में बता रही हैं। और ये विस्मयादिबोधक जो चिन्ह लगा है आह, इससे उनकी वेदना, उनके दुख और पीड़ा को की जानकारी किस गहराई तक है उसकी जानकारी मिल रही है। आह वेदना, वेदना यानी दुख, पीड़ा, मिली विदाई। अब मैं इन वेदनाओं से, दुखों से और पीड़ा से विदाई ले रही हूँ जो मैंने जीवन भर सही है। पहले परिवार को खोना, उसके बाद स्कंदगुप्त के द्वारा उनके सामने अपने प्रणय निवेदन को ठुकराना, उसको देखना और फिर अपने जीवन को, सारे जीवन को देश के लिए समर्पित करना, अपनी इच्छाओं को पीछे रखकर। तो ये जीवन भर उन्होंने वेदना सही है और इसी वेदना के साथ उन्होंने अपना जीवन, अकेलेपन के साथ अपना जीवन बिताया है और यही सब उनके जीवन भर उनका साथ निभाता रहा। मैंने भ्रमवश, भ्रम यानी कि आप किसी भ्रम में रह रहे हो, मैंने भ्रमवश जीवन संचित, उन्होंने ये भ्रम पाल लिया था कि जो उन्होंने चाहा है वो उसे पालेंगी स्कंदगुप्त के जरिए, यानी स्कंदगुप्त उनका प्यार था जिससे उन्होंने उनके सामने अपने प्रणय का निवेदन पेश किया, लेकिन स्कंदगुप्त के द्वारा ठुकरा दिए जाने के कारण अब उनको असलियत समझ में आई कि ये सारी इच्छाएँ जो उन्होंने पाल रखी थी वो सब एक भ्रम था उनका। तो मैंने भ्रमवश जीवन भर जो उसे संचित किया हुआ था, यानी मैंने जितनी भी इच्छाओं को इकट्ठा किया हुआ था कि अपनी इच्छाओं को पूरा करेंगी, अपने जीवन को जीने लायक और बेहतरीन जीवन जिएंगी, वो सारा भ्रम मैंने जो पाल रखा था उसे मैंने मधुकरियों की भीख लुटाई, भीख की तरह अपनी सारी इच्छाओं को लुटा दिया है। यानी कि अपनी सारी इच्छाओं को पीछे छोड़कर मैं अपने जीवन में अब आगे निकल गई, जब मुझे ये पता लगा कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये भ्रम हैं। और स्कंदगुप्त द्वारा उनके प्रणय निवेदन को ठुकरा देने से इन सारी चीज़ों का एहसास उनको होता है। तो इसी के लिए कविता में ये बताया है कि आह वेदना मिली विदाई। देवसेना कहती है कि मुझे अब अपनी पीड़ाओं से विदाई लेनी है, मैं विदा ले रही हूँ, जो सारा जीवन मैंने पाया है एक एक करके। मैंने भ्रमवश जीवन संचित, और मैंने जीवन भर जिस भ्रम को पाल के रखा हुआ था, संचित करके रखा हुआ था, उसको, उन इच्छाओं को मैंने भीख में लुटा दिया है। मधुकरियों का मतलब भी भीख होता है, यानी मैंने उन इच्छाओं को भीख की तरह भीख में लुटा दिया है।
और इच्छाओं को भीख में कैसे दिया जा सकता है? कहने का अर्थ ये है कि उन्होंने अपनी इच्छाओं को छोड़ दिया। उन्होंने जो सोचा था कि वो अपने जीवन में ये सब करेंगी, उन्होंने उसकी आशा छोड़ दी और उसको पीछे छोड़कर अपने देश के लिए समर्पित हो गई। और देश के लिए समर्पित होने को और अपनी इच्छाओं को छोड़ देने को ही वो उसे भीख में लुटाने जैसा कह रही हैं। छल छल थे संध्या के श्रमकण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। अब इस पैराग्राफ में अभी हमें ये पता लग रहा है कि देवसेना जो हैं उन्होंने उनका जीवन जो है इतना दुखमय था, उसमें इतनी वेदनाएं थी, उसमें इतनी करुणा थी कि सारी जीवन जो है वो उनको दुख देता रहा और पीड़ा देता रहा। और उनके इस दुख को देखकर जो है संध्या यानी शाम का वक्त, उसे भी जो है अब देवसेना के दुख को देखकर रोना आ रहा है। और उनके जीवन में अगर किसी ने उनका साथ दिया है तो वो अकेलेपन ने उनका साथ दिया है। अकेलेपन ने कैसे साथ दिया है? परिवार का साथ छूट गया तो भी वो अकेली थी। जब उन्होंने स्कंदगुप्त का साथ चाहा तो उन्होंने उनको ठुकरा दिया और फिर उन्होंने राष्ट्र हित के लिए अपने आप को समर्पित कर दिया और अपने दुख के साथ अपने जीवन को राष्ट्र के आ, के हितों को पूरा करने के लिए समर्पित कर दिया और साथ में उनके कोई नहीं रह गया। इसीलिए अब क्योंकि कविता छायावादी है तो लिखित रूप में जो है वैसा अर्थ ना लेकर हमें इसमें निहित यानी छुपा अर्थ जो है वो समझना है। छल छल थे यानी आंसू का छलकना। जब अपने दुखों को याद करते हुए देवसेना की आंखों से उनके आंसू छलछला उठते थे तो संध्या के श्रमकण आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण। जिस तरीके से संध्या धीरे धीरे उतरती हुई दिखाई देती है प्रकृति में, और संध्या, और आपको एक अर्थ इसमें ये देखने को मिलेगा कि जिस तरीके से संध्या के वक्त सभी मेहनत करके थक जाते हैं और श्रम कण देखने को मिलते हैं, उसी तरीके से मेरी जीवन जो है इस संध्या काल में थक चुकी हुई है, अब वो और दुख पीड़ा नहीं सह सकती है। और साथ ही शाम के वक्त का मानवीकरण अलंकार दिया गया है यहाँ पर, इस वजह से ये भी अर्थ इसका निकलता है कि देवसेना के दुख को देखकर ऐसा लगता है संध्या भी जो है वो रो रही है अब। तो इन पंक्तियों का मुख्य अर्थ तो यही निकलेगा कि जीवन की संध्या बेला में, यानी कि अब उनका जो आखिरी वक्त चल रहा है, आखिरी वक्त कहने का ये कि अब एक तरीके से वृद्धावस्था की ओर उनका जीवन जो है मुड़ चुका है। तो जीवन की संध्या की अवस्था में अब मुझे पुनः निवेदन, प्रणय निवेदन सुनने को मिल रहा है, जिसकी अब उन्हें कोई ज़रूरत नहीं रह गई है। उन्होंने अपने जीवन को देश के प्रति समर्पित कर दिया है, तो अब वो अपनी इस दुख और पीड़ा से और भी ज़्यादा दुखी नहीं होना चाहती हैं।
और अपने दुख के साथ ही जिस तरीके से उन्होंने जीवन बिताया और अपने अकेलेपन के साथ ही मेरी यात्रा पर लेती थी। मेरी यात्रा यानी जीवन कैसे बिताया है उन्होंने, वो जीवन यात्रा नीरवता अनंत अगड़ाई। तो नीरवता का अर्थ होता है अकेलापन, सूनापन। अनंत यानी जिसका कोई अंत नहीं, अंगड़ाई यानी अंगड़ाई। जिस तरीके से किसी को आलस आ जाता है और वो आलस खत्म होने का नाम नहीं लेता जब तक ज़बरदस्ती व्यक्ति अपने काम में ना लग जाए, तो वैसे ही आलस की तरह उस अकेलेपन ने और सूनेपन ने जीवन में देवसेना के घर कर लिया है और वो अंगड़ाई ले रही है और जाने का नाम नहीं लिया उसने, और जीवन की संध्या बेला तक उन्होंने देवसेना का साथ दिया। एक बार कविता फिर से दोहरा लेते हैं। आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। मैं अब अपने जीवन की संध्या बेला में अपनी सभी वेदनाओं से विदाई ले रही हूँ। मैंने सारा जीवन जो भ्रम पाल रखा था, संजो रखा था, अब मैंने उसे अपनी सारी इच्छाओं को भीख में लुटा दिया है। और मैं अपने दुखों से और पीड़ाओं से और वेदना से जो मेरे आंखों से आंसू छलक रहे हैं मेरे जीवन की संध्या बेला में, उसे देखकर ऐसा लगता है कि संध्या भी रो पड़ी है मेरे आंसू देखकर। प्रतिक्षण मतलब होता है प्रत्येक क्षण, और श्रम कण का मतलब होता है जो पसीने आए होते हैं श्रम करने के बाद, मेहनत करने के बाद, उसे श्रम कण कहते हैं। और नीरवता है सूनापन, अकेलापन। अनंत मतलब जिसका अंत नहीं, अंगड़ाई का अर्थ अंगड़ाई है। तो इस तरीके से छल छलते संध्या के श्रमकण आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण, मेरी यात्रा पर लेती थी, मेरी जीवन यात्रा पर जो है अकेलापन और वो सूनापन जो है बार बार अंगड़ाई लेकर वहीं आकर रह जाती थी मेरे जीवन में समाकर।